दोस्तों, अगर आप भी the great Sachin Tendulkar को महान खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अपनी टीम को under 19 world cup में जीत दिलाने के बाद जब ऑस्ट्रेलिया के कप्तान ह्यूज बेबिगन ने जब महान Sachin तेंदुलकर के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया, वो खूबसूरत लम्हा देखकर हर कोई दंग रह गया। यहाँ तक कि कई बड़े बड़े भारतीय खिलाड़ियों के भी होश उड़ गए थे। उसके बाद Sachin ने जो किया वो तो देखने लायक था। तो आखिर क्यों ऑस्ट्रेलियाई कप्तान ने अपनी जीत का पूरा श्रेय क्रिकेट के भगवान Sachin तेंदुलकर के चरणों में रख दिया? क्या था वो लम्हा जिसे देखकर आप भी उन्हें सलाम करने लग जाएंगे? उसका पूरा वीडियो हम आपको दिखाएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है Sachin तेंदुलकर और महेंद्र सिंह धोनी में कौन सबसे महान खिलाड़ी है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, साउथ अफ्रीका की धरती पर आयोजित under 19 T twenty world cup में भी पूरी तरीके से ऑस्ट्रेलिया का ही बोलबाला रहा। पहले न सिर्फ उन्होंने वर्ल्ड कप फाइनल में बड़ी मुश्किल से जगह बनाई, बल्कि फाइनल में उनका इंतजार कर रही टीम इंडिया को बड़ी ही बुरी तरीके से पीटकर उन्होंने उन्यासी रनों से ये फाइनल अपने नाम किया, जिसके बाद तो मानो एक नया इतिहास लिखा जा चुका है, क्योंकि तीन महीने के भीतर भी ऑस्ट्रेलिया ने दो बार करोड़ों हिंदुस्तानियों को खून के आंसू रोने पर मजबूर कर दिया। इस पर भरोसा करना तो हर किसी के लिए बेहद मुश्किल है, क्योंकि एक बार फिर भारतीय टीम और हर एक हिंदुस्तानी के अरमानों पर ऑस्ट्रेलियाई टीम ने पानी फेर दिया। और इस बार तो उनके अंडर 19 क्रिकेट टीम थी। इसके बाद तो उन्होंने जमकर जीत का जश्न मनाया, साथ ही साथ टीम इंडिया को काफी ट्रोल भी किया। ऐसा लग रहा था कि भारत के खिलाफ जीत कर तो उन्हें दोगुनी खुशी हो रही है। इस महामुकाबले को देखने के लिए खुद क्रिकेट के भगवान Sachin तेंदुलकर भी स्टेडियम में मौजूद थे। वो टीम इंडिया की जीत का दीदार करना चाहते थे, लेकिन अंत में उन्हें भी निराशा हाथ लगी। लेकिन Sachin भी तो क्रिकेट के भगवान हैं। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम की जीत की ट्रॉफी सौंपने के लिए Sachin को न्योता दिया गया था। Sachin भी ऑस्ट्रेलियाई टीम के पास गए, उन्हें जीत की ट्रॉफी सौंपी और उन सभी को बधाई दी। उन युवा खिलाड़ियों का उत्साह वर्धन करते हुए उन सभी की काफी तारीफ की। लेकिन इसी दरमियान कुछ ऐसा हुआ जिसने हर भारतीय के दिलों में ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों के लिए इज्जत दो नहीं, दस नहीं बल्कि सौ गुना बढ़ा दिया। जी हां दोस्तों, जैसे ही Sachin तेंदुलकर ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों से मिलने पहुंचे, ऑस्ट्रेलिया के कप्तान यू बेबिगन ने उनका स्वागत उनके पैर छूकर भारतीय अंदाज में किया। ये देखकर तो खुद Sachin तेंदुलकर से लेकर वहां मौजूद हर कोई हैरान था कि आखिर ये कर क्या रहे हैं। उन्होंने न केवल Sachin तेंदुलकर के पैर छुए बल्कि हाथ जोड़कर उनका स्वागत किया, ट्रॉफी के लिए उन्हें thank you भी कहा। यहाँ तक कि Sachin तेंदुलकर भी ये देखकर खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। उनकी पीठ थपथपाते हुए Sachin ने उन्हें उठाया और उन्हें सीने से लगाकर उन्हें ढेर सारी बधाई दे डाली। उनकी जमकर तारीफों के Sachin तेंदुलकर ने कसीदे भी पढ़े। यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया के कप्तान की इस हरकत पर तो वहां मौजूद हर कोई दिल से तालियां बजाने पर मजबूर हो गया था। सभी उन्हें सलाम करने लगे थे। आखिर हो भी क्यों ना, एक ऑस्ट्रेलियाई होते हुए भी उन्होंने भारत के नहीं बल्कि दुनिया के सबसे महान खिलाड़ी के सम्मान में जो कर दिखाया वो तो काबिले तारीफ था। उन्होंने भारतीय न होते हुए भी भारतीय परंपरा का अनूठा उदाहरण पेश किया जो अपने आप में देखने लायक था। तभी तो इस खिलाड़ी की इतनी तारीफ हो रही है और ये लम्हा इस वक्त सोशल मीडिया की गलियों में काफी तेजी से चर्चा का विषय बना हुआ है। तो दोस्तों, आप ऑस्ट्रेलिया कप्तान के इस महानता पर क्या कहना चाहेंगे? उन्हें दस में से कितने अंक देना चाहेंगे? कमेंट में जरूर बताइए।
दोस्तों, भारत के खिलाफ फाइनल में जीत हासिल करने के साथ ऑस्ट्रेलिया ने किया एक ऐसा नेक काम जिसने जीत लिया है 140 करोड़ देशवासियों का दिल। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए under 19 world cup के फाइनल मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने जीत दर्ज कर चैंपियन बनने का काम किया है, जिसके बाद ऑस्ट्रेलिया की टीम ने चैंपियन बनने के साथ भारत के लिए एक ऐसा नेक काम कर दिया जिसको देखकर आप भी ऑस्ट्रेलिया की टीम को सलाम ठोकेंगे। तो आखिरकार ऑस्ट्रेलिया की टीम ने चैंपियन बनने के बाद करोड़ों भारतीय देशवासियों का दिल जीतते हुए क्या कहा है तो आपको बताएंगे ही। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखेगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है ऑस्ट्रेलिया की टीम के चैंपियन बनने के सबसे बड़ा हाथ किसका रहा है? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच फाइनल मैच खेला गया, जिसमें अंडर 19 फाइनल के मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने उन्यासी रन से मैच जीत दर्ज कर ली है। फाइनल मैच के अंदर भारतीय टीम के सामने ऑस्ट्रेलिया की टीम ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए हरजात सिंह के पचपन रन के दम पर दो सौ तिरपन रन सात विकेट के नुकसान पर पचास ओवर के अंदर बना ली और इसका पीछा करने आई भारतीय टीम को तिरालीस दशमलव पांच ओवर में एक सौ चौहत्तर रन पर ऑल आउट कर दिया। जहां ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से मैकमिलन और बियर्डमैन को सर्वाधिक तीन विकेट मिले। वैसे में ऑस्ट्रेलिया की टीम under 19 world cup की चैंपियन बन चुकी है। आपको बता दें, ऑस्ट्रेलिया की टीम ने साल 2023 के वर्ल्ड कप में जीत हासिल करने के बाद भारत के खिलाफ एक बार फिर से वर्ल्ड कप फाइनल को अपने नाम किया है और एक साल के अंदर ऑस्ट्रेलियाई टीम के खिलाफ तीसरी बार भारतीय टीम को फाइनल मैच में करारी हार का सामना करना पड़ा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, भारतीय टीम ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के बाद वनडे वर्ल्ड कप 2023 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ गंवाया है और अब यहां पर भारतीय टीम को हार मिली है। हालांकि भारतीय टीम के खिलाफ जीत दर्ज करने के बाद ऑस्ट्रेलिया की टीम ने भारत के 140 करोड़ देशवासियों का दिल भी जीत लिया है। दरअसल ऑस्ट्रेलिया की टीम ने जीत दर्ज करने के बाद साउथ अफ्रीका की धरती पर मौजूद स्टेडियम में साउथ अफ्रीका की जनता का धन्यवाद किया और पूरे स्टेडियम का चक्कर लगाते हुए जश्न मनाया। इस दौरान उन्होंने भारतीय खिलाड़ियों को भी बुला लिया और साथ में भारत का तिरंगा झंडा भी लहराया और इसके पीछे की वजह बताते हुए भारत के खिलाड़ियों के फाइनल में पहुंचने की सफर की सराहना करना बताया है, क्योंकि भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने अभी तक टूर्नामेंट में बेहतर प्रदर्शन किया था और इसी वजह से ऑस्ट्रेलिया ने तिरंगा झंडा लहराकर भारतीय खिलाड़ियों का सम्मान किया है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, ऑस्ट्रेलिया की टीम ने भारत का झंडा फहराकर सही किया या फिर गलत? अपनी राय में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें।
दोस्तों, आखिरकार तीन महीने तक बदले की आग में झुलसने के बाद वो दिन आ गया जब टीम इंडिया के पास ऑस्ट्रेलिया से बदला लेने का सुनहरा मौका आ खड़ा हुआ था। ICC under 19 world cup final मुकाबला विलोमुर पार्क बेनोनी के मैदान पर खेला गया। इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया के कप्तान हुग बैबगेन टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। टीम के लिए ओपनिंग की शुरुआत करने मैदान पर हैरी डक्शन के साथ सैम कॉन्स्टम उतरे, लेकिन वहीं भारत की तरफ से गेंदबाजी करने राज लिंबानी मैदान पर आए। दोनों अपना अपनी टीम के लिए बेहतरीन शुरुआत दिला रहे थे। हैरी डिक्शन खतरनाक अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे। पहले ही ओवर में उन्होंने 11 रन बटोर लिए, लेकिन लिंबानी ने दोनों की जोड़ी को ज्यादा देर तक मैदान पर टिकने नहीं दिया। तीसरे ओवर की तीसरी गेंद पर सैम कॉन्स्टम को क्लीन बोल्ड कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। भारतीय टीम को पहला विकेट 16 रनों के स्कोर पर ही मिल गया। हरिदर्शन का साथ देने मैदान पर हुक बेल्बगेन आए। इन दोनों ने मिलकर टीम की पारी को संभाला, स्कोर को धीरे-धीरे आगे बढ़ाया। इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर पहले पावर प्ले के 10 ओवर में अपनी टीम के स्कोर को 45 रनों तक पहुंचा दिया। धीरे-धीरे बल्लेबाजी करते हुए इन दोनों बल्लेबाजों ने अपनी टीम के स्कोर को 50 रनों के पास पहुंचा दिया। साथ ही अच्छी पार्टनरशिप की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन भारत के खतरनाक तेज गेंदबाजी राज लिंबानी और नमन तिवारी के आगे ऑस्ट्रेलिया के टॉप ऑर्डर बल्लेबाज घुटने टेकने को तैयार हो गए और निन्यानवे स्थान पर स्कोर पर तीन बल्लेबाज पवेलियन लौट गए। लेकिन एक तरफ से हरजस सिंह और ओलिवर पिक ने मिलकर टीम की पारी को संभाला और अपनी टीम के स्कोर को 180 रनों तक पहुंचा दिया। इसके बाद हरजस सिंह भी ज्यादा देर तक मैदान पर टिक नहीं पाए, लेकिन ओलिवर पिक मैदान पर टिके हुए थे। वो तूफानी बल्लेबाजी कर रहे थे। अपनी टीम के स्कोर को 50 ओवर में सात विकेट के नुकसान पर दो सौ तिरपन तक पहुंचा दिया। भारत की तरफ से राज लिंबानी ने तीन विकेट झटके तो वहीं नमन तिवारी ने दो saumy pandey और musheer khan ने एक एक विकेट अपने नाम किया। ऑस्ट्रेलिया के द्वारा दिए गए लक्ष्य भारत के लिए हासिल करना बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाज बेहद हौसले में नजर आ रहे थे। भारत की तरफ से ओपनिंग करने मैदान पर आर्सिन कुलकर्णी के साथ आदर्श सिंह आए। ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज कलम बैडलर ने खतरनाक गेंदबाजी कर पहले ओवर ही मिडन फेंक दिया। भारतीय बल्लेबाजों को बिल्कुल भी समझ नहीं आया, लेकिन दोनों बल्लेबाज मैदान पर डटकर सामना कर रहे थे। टीम इंडिया का स्कोर दो ओवर में केवल एक रन ही बन पाया था। भारतीय बल्लेबाजों को खेलने में काफी मुश्किल हो रही थी। टीम के लिए तीसरा ओवर फेंकने आए कैलम वेल्डर ने अपने ओवर की दूसरी गेंद पर अर्जुन कुलकर्णी को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। भारतीय टीम को बड़ा झटका केवल तीन रनों के स्कोर पर लग गया, लेकिन एक तरफ से आदर्श सिंह मैदान पर टिके हुए थे। उनका साथ देने के लिए musheer khan आ गए। इन दोनों बल्लेबाजों के कंधे पर टीम की ये जिम्मेदारी थी। धीरे धीरे स्कोर को आगे बढ़ा रहे थे। टीम इंडिया के लगन बनाना बेहद मुश्किल हो रहा था, लेकिन बल्लेबाज डटकर सामना कर रहे थे। धीरे धीरे स्कोर को आगे बढ़ाने की पूरी कोशिश कर रहे थे। दोनों बल्लेबाज अच्छी पार्टनरशिप की तरफ भी बढ़ रहे थे और अपनी टीम के स्कोर को पावर प्ले के 10 ओवर में 28 रनों तक पहुंचा दिया था। दोनों बल्लेबाज टीम के स्कोर को तेजी से रन बनाने लगे और देखते देखते दोनों खिलाड़ी अच्छी पार्टनरशिप की तरफ बढ़ रहे थे। लेकिन तभी टीम के लिए तेरहवां ओवर फेंकने आए मोहाली बियर्डमैन अपने ओवर की दूसरी गेंद पर musheer khan को क्लीन बोल्ड कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। भारतीय टीम को दूसरा बड़ा झटका लग गया, लेकिन आदर्श सिंह मैदान पर टिके हुए थे। उनका साथ देने के लिए कप्तान uday saharan आ चुके थे। टीम इंडिया एक बार फिर मुश्किल घड़ी में नजर आने लगी। भारत के दो बल्लेबाज बहुत जल्द पवेलियन जा चुके थे। अभी भी जीत के लिए टीम इंडिया को 213 रनों की जरूरत थी। ये दोनों बल्लेबाज धीरे धीरे बल्लेबाजी करते हुए टीम के स्कोर को 50 रनों के पार पहुंचाया। उदय मैदान पर उतरते ही चौका लगाकर अपना खाता खोला। भारतीय टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाने लगे, लेकिन ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखा रहे थे। भारतीय बल्लेबाजों को खेलना मुश्किल भी हो रहा था। टीम के लिए सत्रहवां ओवर फेंकने आए एक बार फिर मोहाली बियर्डमैन अपने ओवर की पांचवी गेंद पर कप्तान uday saharan को पवेलियन का रास्ता दिखाकर टीम इंडिया की कमर तोड़ दी। छप्पन रनों के स्कोर पर भारत के तीन बल्लेबाज पवेलियन लौट गए। टीम इंडिया एक बार फिर मुश्किल घड़ी में आ गई, लेकिन एक तरफ से आदर्श सिंह मैदान पर टिके हुए थे और अब उनके साथ देने के लिए Sachin दास आ गए। ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखा रहे थे। टीम इंडिया पर पूरी तरह से हावी नजर आ रहे थे, लेकिन Sachin दास मैदान पर आते ही चौका लगाकर तेजी से आगे स्कोर को बढ़ाया, लेकिन Sachin दास भी ज्यादा देर तक मैदान पर टिक नहीं सके। टीम के लिए बीसवां ओवर फेंकने आए रफ मैक मिलन पर रचिन Sachin दास को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। भारतीय टीम का चौथा विकेट अड़सठ रनों के स्कोर पर गिर गया। 20 ओवर में इंडिया ने केवल चौहत्तर रन ही बनाए और चार विकेट गंवा बैठे, लेकिन अभी भी आदर्श सिंह मैदान पर टिके हुए थे। वो टीम इंडिया के लिए उम्मीद बनकर खड़े थे। उनका साथ देने के लिए मैदान पर प्रियांशु मोलाया आए।
इन दोनों खिलाड़ियों के कंधों पर टीम की पूरी ज़िम्मेदारी आ चुकी थी, क्योंकि चार बल्लेबाज पवेलियन लौट चुके थे। 22 ओवर में टीम इंडिया का केवल इक्यासी रन बन पाया था। अभी भी भारतीय टीम को जीत के लिए एक सौ तिहत्तर रनों की ज़रूरत थी। आदर्श सिंह मैदान पर 60 गेंद खेलकर एक्शन बनाकर मैदान पर टिके हुए थे, तो वहीं प्रियांशु 19 गेंद में 8 रन बनाकर पवेलियन जा चुके थे। टीम इंडिया का पांच विकेट 90 रनों के स्कोर पर गिर गया और मैकमोल के शिकार हो गए।